हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। BJP, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी चुनाव जीतने के लिए पूरा जोर लगा रही है। वैसे तो हिमाचल प्रदेश में चुनावी मुकाबला BJP और कांग्रेस के बीच है, लेकिन इस दफा आम आदमी पार्टी भी राज्य में अपने पैर जमाने की कोशिश कर रही है और आपका मंसूबा कांग्रेस के वोट बैंक में सेंध लगाने का है। लेकिन राज्य में सबसे ज्यादा डरी है BJP, तो क्यों डर रही है BJP, देखते हैं ये रिपोर्ट।
हिमाचल की सत्ता पर काबिज BJP ने रिवाज बदलो का नारा दिया है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में हर पाँच साल में सरकार बदलने का रिवाज है। इस नारे के साथ BJP मिशन रिपीट में जुटी है। हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रक्रिया से जुड़ी अवधि छोटी होने की वजह से शुरुआती बढ़त बनाने के लिए BJP ने पहले ही पीएम मोदी को मैदान में उतार दिया है, क्योंकि BJP भी जानती है कि राज्य में उसकी हालत खराब है। महँगाई और बेरोजगारी बड़े मुद्दे हैं, लेकिन कांग्रेस ने भी मोदी के जवाब में priyanka gandhi को खड़ा कर दिया है। कल हुई अपनी रैली में प्रियंका ने BJP की घेराबंदी शुरू कर दी है। प्रियंका जहां राज्य में BJP की पोल खोल रही हैं, तो वहीं कर्नाटक में rahul gandhi भी मोदी सरकार की धज्जियां उड़ा रहे हैं। एक तरह से कांग्रेस ने BJP पर मनोवैज्ञानिक बढ़त बना ली है। हिमाचल में अभी तक के हालात में मुख्य मुकाबला BJP कांग्रेस में है। अगर आम आदमी पार्टी का हिमाचल में असर होता है तो सत्ता विरोधी वोट में आप सेंध लगा सकती है और इसका फायदा BJP को होगा। वहीं हिमाचल BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का होम स्टेट है और वो हर हाल में राज्य में BJP की वापसी कराने के लिए सभी दांव चल रहे हैं। अगर यहां विधानसभा चुनाव में पार्टी का प्रदर्शन खराब रहता है तो ये BJP के लिए बड़ी चोट होगी। हिमाचल में उन्नीस सौ बानवे के बाद हर चुनाव में सरकार बदलती रही है। बदलाव के इस सिलसिले से कांग्रेस के हौसले बुलंद हैं और राज्य में एक बार फिर बदलाव की बात हो रही है। हिमाचल चुनाव में कांग्रेस को bharat jodo yatra का फायदा भी मिलता नजर आ रहा है। खबरों की माने तो यात्रा के बीच से राहुल भी चुनाव प्रचार के लिए हिमाचल आ सकते हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व में 2021 के स्थानीय निकाय चुनाव में भाजपा ने कांग्रेस से बेहतर प्रदर्शन किया था, पर पार्टी मुख्यमंत्री के गृह जिले मंडी, शिमला, सोलन में कांग्रेस से पिछड़ गई थी। इसके बाद फतेहपुर, अर्की और जुब्बल कोटखाई विधानसभा और मंडी लोकसभा सीट पर चुनाव में कांग्रेस ने BJP को तगड़ा झटका दिया। BJP सभी चुनाव हार गई थी। ऐसे में कांग्रेस अगर आपसी मतभेद को भुलाकर एकजुटता के साथ चुनाव में उतरती है तो इस बार कांग्रेस की जीत पक्की मानी जा रही है। dblive ki report.